नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे रूसी Dandruff क्या होता है, रूसी होने के कारण क्या होते हैं, रूसी को ख़त्म करने के कुछ सरल और आसान घरेलू उपाय के बारे में बताएंगे। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले बात करते हैं रूसी क्या होता है। रूसी सिर में मरी हुई त्वचा के कण होते हैं जो नई त्वचा के आने से हटते रहते हैं। इन्हीं कणों को रूसी कहते हैं। यह रोग स्त्री और पुरुष दोनों में पाया जाता है। ज़्यादातर लोगों को यह पता नहीं होता है कि उनकी बालों में होने वाले रूसी तेली है या रूखी। रूसी Dandruff होने के कारण शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने के कारण रूसी रोग हो सकता है। सिर का अच्छी तरह से सफाई न होने के कारण भी रूसी रोग हो सकता है। जिन बालों में रूसी हो उनका कंघी तौली इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। रूसी खत्म करने का घरेलू उपाय, दही या मट्ठे से बालों को धोने से रूसी खत्म हो जाती है। एक अंडे और नींबू के रस को मिलाकर सिर पर आधे घंटे के लिए लगाए, फिर उसे पानी से धो ले। ऐसा करने से रूसी धीरे धीरे खत्म हो जाती है। मेथी के बीज को रात के समय पानी में भिगोकर रख ले, सुबह पीसकर बालों पर लगाने से रूसी खत्म होती है। नीम की पत्तियों को पीसकर बालों में लगाने से रूसी जो है खत्म हो जाती है। आंवले का चूर्ण ले ले, उसे जो है शाम को भिगो दे और सुबह उसको आप अपने बालों में लगाकर धो ले। ऐसा करने से रूसी खत्म होती है और बाल काले होते हैं। बालों में रूसी होने पर प्रतिदिन सुबह के समय अपने सिर को सुखाकर मालिश करें। दोस्तों, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।